Hey friends, welcome to love your look. आज मैं आपको बताऊंगी Cotton Silk की साड़ी कैसे पहने, तो देरी ना करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको फर्स्ट राउंड की टकिंग कुछ ऐसे करना है। अगर आपने शेप वेयर नहीं पहना है फिर भी आप टाइट फिटिंग साड़ी ड्रेप कर सकते हैं। अगर आप फर्स्ट राउंड साड़ी का फर्स्ट राउंड आप अच्छे से टक करते हैं, यानी कि नीट, क्लीन और टाइट। तो एक कॉर्नर मैंने इस तरीके से टक कर लिया है। अब दूसरी साइड आपको सबसे पहले देखना है कि फ्लोर टच होना चाहिए आपकी साड़ी। अगर आपको हाई हील्स वेयर करना है तो वेयर करने के बाद ही साड़ी ड्रेप करना स्टार्ट करिए, ठीक है। इस तरीके से मैं फर्स्ट राउंड की टकिंग कर रही हूँ, बिल्कुल नीट एंड क्लीन आपको टक करना है। इससे आपका शेप काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा। सो, यहाँ पे मैंने फर्स्ट राउंड की टकिंग कर ली है। अब चलते हैं पल्लू वाले पार्ट की तरफ। तो यहाँ से हम चलेंगे अपने पल्लू वाले पार्ट की तरफ। पल्लू को अगर आप बिगनर्स हैं तो सबसे पहले आप पल्लू बनाइए। तो अभी मैं सबसे पहले क्या करूँगी कि रफली इस तरीके से एक बार अपने पल्लू को पकड़ लूँगी। मैं इस तरीके से पकड़ने का मतलब ये है कि जब आप पीछे से घुमाते हुए इसको लेफ़्ट कंधे पे रख रखते हैं ना, तो पल्लू लटकने के बाद छोटा बड़ा नहीं दिखता है, एक साइज़ में दिखता है। और ये बॉर्डर पकड़ के मैं इस तरीके से घुमा रही हूँ जिससे कि ये उल्टा ना हो जाए। तो इन छोटे छोटे टिप्स का आपको ख्याल रखना होता है अगर आप साड़ी पहनना सीख रहे हैं। सो आप देख सकते हैं कि पल्लू की लंबाई आपको जितना लंबा अच्छा लगे, अगर आपकी हाइट छोटी है तो आप पल्लू की लंबाई थोड़ी ज़्यादा रखें और वैसे भी ज़्यादा रख सकते हैं। अब देखो यहाँ पे आपको तीन फिंगर को इस तरीके से मिला देना है और फर्स्ट और मिडिल फिंगर जो है इसको कैंची के शेप में कुछ इस तरीके से करके आपको पकड़ना है। इससे क्या होगा कि जब भी आप प्लीट्स बनाते हैं तो आपके एक एक प्लीट्स बिल्कुल बराबर से होंगे साइज़ में और आपको पकड़ने में भी काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। इस तरीके से आप देख सकते हैं मैंने एक ही बार में प्लीट्स बना लिए हैं। ये ऊपर का बॉर्डर पलट गया है, इसको मैं पहले सही कर दूंगी। ये सबके साथ छोटी मोटी प्रॉब्लम होती है सारी ड्रेपिंग में। इसके बाद छोटे छोटे पार्ट्स में अपने प्लीट्स को मैं अरेंज कर रही हूँ। ज़रूरी नहीं कि आप बहुत लंबे लंबे पार्ट्स में इसको पकड़िए, छोटे छोटे पार्ट्स में आप इसको पकड़ सकते हैं। जैसे कि मैंने एक बार में इतना ही पकड़ा है। इसके बाद क्योंकि Cotton Silk है, आपको पता है कि ये साड़ी जो है पहनना थोड़ा सा टफ होता है। देखने में लगता है कि हैवी साड़ी नहीं है, बट ये हैवी साड़ी से भी ज़्यादा टफ होता है पहनने में मेरे लिए तो। तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को बताती हूँ इसकी ड्रिपिंग कैसे करनी है। अब देखो छोटा छोटा पार्ट्स मैं पकड़ रही हूँ। एक बार मैं फिर से सारे प्लीट्स को अच्छे से अरेंज कर दे रही हूँ इस तरीके से अपने बॉर्डर को। देखिए अभी एक बार में मैंने इतना हो गया है मेरा, तो मैं कंधे पे इसको रख लूँगी। अभी मेरे दोनों हाथ फ्री हो चुके हैं। देखिए पल्लू थोड़ा सा छोटा है, थोड़ा एक बार और मैं पकड़ती हूँ इसको। तो इस तरीके से दोनों हाथों से भी आप अरेंज कर सकते हैं। अगर आप बिगनर्स हैं तो अपने शोल्डर पे रखते जाइए और दोनों हाथों से अरेंज करते जाइए सारी प्लेट्स को, काफ़ी ज़्यादा आसानी होती है। सो इसको मैं कंधे पे रख के यहाँ पे सेफ्टी पिन लगाऊंगी। और जब भी आप सेफ्टी पिन लगाते हैं तो थोड़ा सा पीछे होके आप लगाइए। देखिए जहाँ पे शोल्डर पे ब्लाउज़ की स्टिचिंग हुई है आप उससे थोड़ा सा पीछे होके लगाइए, जिससे आप झुके कोई काम करते हैं या फिर सर पे पल्लू लेते हैं तो बार बार गिरता नहीं है और देखने में भी काफ़ी ज़्यादा डिसेंट लुक आता है। ऐसे पल्लू आगे की तरफ गिरा रहे तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगता है। आपने कई बार नोटिस किया होगा बहुत सारे लोगों का। इसके बाद जो अंदर का ये बॉर्डर है कुछ इस तरीके से आपको सेट कर लेना है। देखिए अंदर का बॉर्डर है, इसको ला के सामने की ओर टक कर देंगे। और सबसे पहले मैं प्लीट्स यहाँ पे थोड़ा सही कर रही हूँ। एक बार मैंने सारे प्लीट्स पकड़ लिए, अंदर का बॉर्डर कुछ इस तरीके से फोल्ड करेंगे। इससे क्या होगा कि सारे प्लीट्स बहुत ही अच्छे से सेट हुए नजर आते हैं। मैं आपको दो बार करके दिखा रही हूँ जिससे आप समझ सकें। इसके बाद अंदर से मैंने सेफ्टी पिन लगा लिया है, सारे बॉर्डर को ऊपर से रख दिया है, ये दिखता भी नहीं है और बहुत ही अच्छा एलिगेंट लुक आता है, ठीक है। इसके बाद पीछे से इस तरीके से बॉर्डर को, बॉर्डर आप ध्यान दें फोल्ड ना हुआ हो। इसके बाद एक हाथ साड़ी लगभग आप चाहे तो कमर के दूसरी साइड तक ले जाके मेजर कर सकते हैं या थोड़ा सा और ज़्यादा आप छोड़ सकते हैं मेजर करने के बाद। तो इसके बाद चलते हैं प्लीटिंग स्टार्ट करते हैं, अपने सामने वाले प्लीट्स बनाना स्टार्ट करते हैं। सेम वही टेक्निक रहेगा कैची शेप में जैसे मैंने बताया। इससे क्या होता है कि आपके सारे प्लीट्स आप बराबर से पकड़ पाते हो। और जब आप कॉटन सिल्क या सिल्क की साड़ी पहनते हैं ना, तो जो फ्रंट पल्लू होता है इस, इसके प्लीट्स थोड़े से आप चौड़े बनाइए। कंधे के प्लीट्स आप अपने मनपसंद के अकॉर्डिंग बना सकते हैं, पतला चौड़ा जैसे भी आप चाहें, लेकिन अगर सामने के प्लीट्स बना रहे हैं तो थोड़े चौड़े चौड़े ही बनाइए, इससे प्लीट्स काफ़ी ज़्यादा उभर के आते हैं। तो यहाँ पे देखिए कितनी आसानी से प्लीट्स बन रहे हैं और ये प्लीट्स आपके हाथ से छूट के गिरेंगे भी नहीं, क्योंकि इसमें जो है ग्रिप काफ़ी अच्छा बन जाता है इस तरीके से अगर आप पकड़ते हैं। तो यहाँ पे एक ही साथ मैंने अच्छे से इसको पकड़ लिया है। इसके बाद अरेंज करेंगे। अरेंज करने के बाद आप कपड़े सुखाने वाला जो पिन होता है उसको आप लगा सकते हैं, ठीक है। मैं भी आपको दिखाती हूँ लगा के, क्योंकि बार बार आप सेफ्टी पिन कहाँ तक लगाते निकालते रहेंगे। और अंदर का ये जो प्लेट्स मैंने एक हाथ छोड़ा हुआ, साड़ी मैंने एक हाथ छोड़ा हुआ था, इसको कुछ इस तरीके से आपको अंदर से सेट कर देना है। सेट करने के बाद इसको आपको अपने नाभि के सामने इसकी टकिंग कर लेनी है। आप चाहें तो बेली बटन के थोड़ा सा राइट जाके टक कर सकते हैं, नहीं तो आप बेली बटन के सामने टक कर सकते हैं, लेकिन लेफ़्ट साइड जाके बिल्कुल टक नहीं करना, नहीं तो आप जब चलते हैं तो साड़ी बहुत ही ज़्यादा गंदी दिखती है। अब देखो यहाँ पे इसकी टकिंग हो चुकी है। अब एक बार और मैं इस तरीके से इसको पकड़ूंगी और हाथों से प्रेस करते हुए यही जो कपड़े का पिन है फिर से मैंने ये लगा दिया है। इसके बाद राइट हैंड साइड से आपने थोड़ी सी जगह आपको मिलेगी, वहाँ से हाथ डाल के आप इस बॉर्डर को टाइट करते हुए जो आपने एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ा हुआ था इसको आपको अच्छे से खींचना है। आप जितने अच्छे से इसको खींचेंगे बिल्कुल टाइटली, उतनी ही टाइट फिटिंग और फिश शेप में आप साड़ी ड्रेप कर सकते हैं। तो इसको मैंने यहाँ पे अच्छे से खींच लिया है। चाहे तो दोनों हाथों से, सॉरी दूसरे हाथों से छोटे छोटे प्लीट्स भी बना सकते हैं। इसके बाद जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको मैंने ट्विस्ट करके टक कर लिया है, लेकिन टक करते टाइम ध्यान रखें कि फ्लोर टच होना चाहिए, नहीं तो कई बार साड़ी उठ जाती है। अब यहाँ से आपका पल्लू जाएगा तो वो साड़ी आपकी बिल्कुल भी नहीं दिखेगी जिधर से आपने टक किया हुआ है। अभी मैं वो भी करके आपको दिखाऊंगी। इससे पहले एक बड़ा वाला सेफ्टी पिन लेके अपने पेटीकोट और सारे प्लीट्स को लेते हुए इस तरीके से आपको सिक्योर कर देना है। आप आठ दस घंटे बारह घंटे साड़ी पहनिए, बिल्कुल भी आपकी साड़ी खुलेगी ही नहीं, आपने जैसे प्लीट्स बनाए हैं वैसे ही रहेगा। तो ये टेक्निक आप ज़रूर करिए। देखिए मैं अपने हाथों से छोटे छोटे प्लीट्स को सेट कर दे रही हूँ और ये बहुत ही अच्छा लगता है एक साइड से देखने में, आपने कई बार देखा होगा लोगों को। और इस तरीके से प्रेस करते हुए अभी मैं अपने सारे प्लीट्स को अच्छे से अरेंज करूँगी।
अरेंज करने के बाद हाथों से प्रेस करके बस वही पिन लगाते चलिए आप, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। एक ही दो बार में आप अच्छे से इसको सेट कर ले जाएँ। देखिए ऊपर की तरफ कितने अच्छे से मैंने कर लिया है। अब नीचे के प्लेट्स को बिल्कुल सेम वही टेक्निक आपको करना है। नीचे की तरफ आपको क्या करना है, जो ये बॉर्डर है मैं इसको बराबर से पकड़ लूँ। देखिए कई बार ऐसा होता है कि बॉर्डर जो है फोल्ड हो जाता है, उसको आप अच्छे से मैनेज कर सकते हैं। थोड़ा सा झुक जाइए, स्टूल ले लीजिए या चेयर ले लीजिए, आप उस पर बैठ के अपने प्लेट्स को अकेले, आपको किसी की हेल्प करने की, हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है साड़ी ड्रेपिंग में। तो इस तरीके से मैं अपने पैरों के नीचे मैंने ये सारा प्लेट्स ऐसे दबा लिया है और जो भी प्लेट्स ऊपर की तरफ है उसको बराबर से पकड़ने के बाद एक बार प्रेस कर दूँगी इस तरीके से। सो फ्रेंड्स ये रहा मेरा फाइनल लुक। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना। अगर अच्छा लगा हो तो ये वीडियो लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन जाता रहे। मिलती हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।